गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स हम सब हमारी हिंदी पाठ्य पुस्तक के कक्षा आठ के पाठ दो मंत्र पढ़ रहे थे। प्रस्तुत पाठ के लेखक मुंशी प्रेमचंद हैं, जिन्होंने हमेशा से ही समाज के दबे कुचले और असहाय लोगों की आवाज़ को अपने लेखन के माध्यम से उठाया है। प्रस्तुत पाठ में भी उन्होंने ऐसी ही एक आवाज़ को उठाया है, जिन्हें दलित वर्ग की आवाज़ भी कह सकते हैं। प्रस्तुत पाठ में अब तक हमने पढ़ा कि किस तरह पंडित लीलाधर चौबे, जो कि बहुत ही अच्छे और मंझे हुए वक्ता थे, जब वे व्याख्यान देते या मंच से बोलते तो सभी लोग मंत्रमुग्ध होकर उनकी बातों को सुनने लग जाते थे। उन्होंने एक संगठन का कार्यभार संभाल रखा था, हिंदू महासभा का, जिसके वे कर्णधार थे, अर्थात सब सारी जिम्मेदारियां उनकी कंधों पर थी। गर्मी के दिनों में लीलाधर जी पर्वतीय प्रदेश में घूमने जाने का अपनी तैयारियां करते हैं और सोचते हैं घूमने का घूमना, साथ ही संगठन के लिए कुछ चंदा भी ले आएंगे। तभी उनके पास एक खबर आती है संगठन के पास कि मद्रास प्रांत में हिंदुओं का धर्म परिवर्तन किया जा रहा है और इसे अभी रोका नहीं गया तो संपूर्ण राज्य ही हिंदू विहीन हो जाएगा। इस प्रकार हिंदू महासभा ने इस कार्य को रोकने के लिए पंडित लीलाधर चौबे जी को सर्वोत्तम माना और उन्हें मद्रास जाने की आज्ञा दी गई। पंडित जी तुरंत तैयार हो गए। मद्रास जाते हैं, खुले मैदान में अपना पड़ाव डालते हैं। वहाँ के स्थानीय जो धन धनवान लोग थे वह उनके रहने और खाने का प्रबंध करते हैं। अब जिन लोगों का धर्म परिवर्तन किया जा रहा था, अर्थात उपेक्षित वर्ग के जो लोग थे वो और उच्च वर्ग के जो लोग थे उन्हें समझाने के लिए जाते हैं। दोनों बैठे हुए हैं, उच्च वर्ग के लोग अच्छे कालीन पे बैठे हुए हैं, निम्न वर्ग के लोगों को जिन्हें समझा जाता था उन्हें नीचे टाट की बोरियों पर बिठाया जाएगा। तभी एक बूढ़ा बोलता है कि हम लोगों से भेदभाव क्यों किया जाता है? लीलाधर चौबे जी कहते हैं कि ये हमारी मूर्खता है, हम सभी ऋषियों की संतान हैं। तभी वह बूढ़ा व्यक्ति कहता है, अगर हम ऋषियों की संतान हैं तो हमारे साथ आप खाना खाजिए खा, खाइए। तो लीलाधर चौबे जी कहते हैं कि हाँ, मैं आपके साथ खाना खा सकता हूँ, मुझे इसमें कोई तकलीफ नहीं है। तभी वह बूढ़ा कहता है कि मेरे लड़के की अपनी कन्या का विवाह कीजिएगा, अर्थात आपके बेटे से मेरी बेटी का विवाह कीजिए। तो लीलाधर चौबे जी कहते हैं, जब तक तुम्हारे जन्म संस्कार न बदल जाए, अर्थात जब तक तुम्हारे आहार व्यवहार में परिवर्तन ना हो, अर्थात आहार व्यवहार कैसा कि आप मांस खाना छोड़ दीजिए, मदिरा पीना छोड़ दीजिए, शिक्षा ग्रहण कीजिए, तभी तुम उच्च वर्ग के हिंदुओं में मिल सकते हो। अर्थात हमें आपसे कोई दिक्कत नहीं है, आपकी जाति से कोई परेशानी नहीं है, परंतु आपका जैसा खान पान है वो हमें पसंद नहीं है। आप इस प्रकार के खान पान को छोड़ दीजिए, हम आपको उच्च वर्ग के हिंदुओं में मिल सकते हैं, अर्थात हम आपसे बेटी विवाह भी कर सकते हैं। तभी बूढ़ा लीलाधर चौबे जी को उत्तर देते हुए कहता है कि मैं उन कुलीन ब्राह्मणों को भी जानता हूँ जो हमारी तरह सब कुछ करते हैं, अर्थात मांस भी खाते हैं, मदिरा भी पीते हैं, शिक्षा भी ग्रहण नहीं करते हैं। उच्च वर्ग के हिंदुओं में वे मिले हुए हैं, परंतु हमारे साथ ऐसा व्यवहार क्यों? उनसे विवाह संबंध बनाने में आपको कदाचित इनकार नहीं होगा, परंतु फिर भी आप लोगों को पता है वे ऐसा खान पान खाते हैं, फिर भी अपनी विवाह संबंध आप ऐसे लोगों से बनाते हैं, आपको इसमें कोई इनकार नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। आगे कहता है जब आप स्वयं अज्ञान में पड़े हुए हैं, अर्थात जब आपको ये पता नहीं है किसके साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए, तो हमारा उद्धार कैसे करोगे, अर्थात हमारा उद्धार, हमारा भला आप कैसे कर सकते हैं जब आपको यही पता नहीं है कि आपके आसपास भी ऐसे लोग हैं जो ब्राह्मण तो हैं लेकिन कर्म से ब्राह्मण नहीं है, अर्थात जिनके कर्म खराब है। आपका हृदय अभी तक आपका हृदय अभी तक अभिमान से भरा हुआ है, अर्थात अहंकार से भरा हुआ है, घमंड से भरा हुआ है, क्योंकि उसमें भी अभी भी हम लोगों के प्रति सम्मान नहीं है। जाइए अभी कुछ दिन और अपनी आत्मा का सुधार कीजिए, हमारा उद्धार आपके किए नहीं होगा। अर्थात पहले अपनी आत्मा को शुद्ध कीजिए, अपने आत्मा के अंदर आपके मन में जो छोटे बड़े का भेदभाव है, जाति पाति का भेदभाव है, पहले उसे दूर कीजिए, तभी आप हम सबका उद्धार कर सकते हो। लीलाधर जी ने कहते हैं वर्ण भेद तो ऋषियों का किया हुआ है, तुम इसे कैसे मिटा सकते हो? अर्थात हमें जो वर्णों में बांटा है वो तो ऋषि मुनियों ने बांटा है, फिर आप लोग या मैं इसको कैसे मिटा सकते हैं? तभी बूढ़ा कहता है ऋषियों को बदनाम मत कीजिए, अर्थात वे लोग कभी जाति पाति का भेदभाव नहीं करते थे, सभी एक इस वर्ग के लोग होते थे, समाज के लोग होते थे, छुआछूत नहीं की जाती थी। ये सब पाखंड आप लोगों के द्वारा रचा, अर्थात कुछ कुलीन वर्ग के द्वारा ही ये सब पाखंड, ये सब भेदभाव समाज में फैलाया गया है, आप लोगों के द्वारा ही ये सब अत्याचार किया जा रहा है। आपके धर्म में वही ऊंचा होता है जो बलवान है और वही नीच है जो निर्बल है, यही आपका धर्म। अर्थात जो पैसे वाला है, अगर अर्थात जो बलवान है, ताकतवर है, वह कैसे भी कार्य करे उसको कह कहने सुनने वाला नहीं है, परंतु जो नीच है अर्थात जो निर्बल है, जो कमजोर है, जो <clears throat> असहाय है, जिसकी मदद करने वाला कोई नहीं है, वही नीच समझा जाता है, अर्थात उसे बराबर बिठाने वाला भी कोई नहीं है। यही आपका धर्म है। अर्थात सबसे बड़ा धर्म क्या है आपका? ये भेदभाव करना ही आपका धर्म है। पहले आप अपने आप को शुद्ध कीजिए, अपने आप के मन में बैठे हुए इस गंदगी को मिटाइए, तभी आप हमारा उद्धार कर सकते हो।
यह कहकर बूढ़ा वहाँ से चला गया। उसके साथ और लोग भी उठ खड़े हुए, केवल चौबे जी और उनके दल वाले मंच पर रह गए। था सभी लोग जो उपेक्षित वर्ग के लोग थे, जिन्हें वहाँ बुलाया गया था, सभी उन्हें छोड़कर चले जाते हैं। इस प्रकार चौबे जी और उनके दल के लोग उस मंच पर अकेले रह जाते हैं, अर्थात जिन्हें वे समझाने आए थे वही उन्हें ज्ञान का पाठ पढ़ाकर चले गए। अन्य धर्म वालों ने जब से चौबे जी के आने की खबर सुनी थी, इसी फिक्र में थे कि किसी उपाय से इनको यहाँ से दूर करना चाहिए। चौबे जी का नाम दूर दूर तक प्रसिद्ध था, अर्थात चौबे जी को सभी लोग जानते थे कि वह बड़े ही उत्कृष्ट व्याख्या देते हैं, अच्छा अच्छे वक्ता हैं। इसी फिक्र में थे कि किसी उपाय से इनको यहाँ से दूर करना चाहता। जब दूसरे धर्म के लोगों ने सुना कि चौबे जी उनके काम में बाधा डालने यहाँ आ चुके हैं, उनके धर्म परिवर्तन के कार्यक्रम को रोकने आ चुके हैं, तो वे इसी चिंता में थे कि किसी भी प्रकार इनको यहाँ से दूर भगा देना चाहिए, जिससे कि हम हमारा काम निर्बाध रूप से बिना बाधा के कर सकें। चौबे जी का नाम दूर दूर तक प्रसिद्ध था। वे जानते थे अगर ये यहाँ जम गया तो हमारी सारी मेहनत व्यर्थ हो जाएगी, अर्थात ये सभी लोगों को वापस हिंदू समाज में ले आएगा, जिनका धर्म परिवर्तन हमने किया है या करने वाले हैं, उनके धर्म परिवर्तन को ये रोक देगा। अतः वे सभी धर्म के लोग जो धर्म परिवर्तन कर रहे थे उपाय सोचने लगे। बहुत मंथन अर्थात विचार के बाद निश्चय हुआ कि इनका कत्ल कर दिया जाए, अर्थात चौबे जी का मर्डर कर दिया जाए, चौबे जी की हत्या कर दी जाए, चौबे जी को मार दिया जाए, ताकि हम हमारा काम बिना बाधा के कर सकें। प्रस्तुत पाठ में जाति पाति का जो भेदभाव वो तो है ही, साथ ही ये उन लोगों की क्रूरता को भी दिखाता है जो दूसरे धर्म के लोगों को लालच दे करके उनका धर्म परिवर्तन कर देते हैं। दो हट्टे कट्टे जवानों ने तुरंत बीटा बीड़ा उठा लिया, अर्थात जिम्मेदारी ले ली कि हाँ हम दोनों मिलकर के इस कार्य को कर सकते हैं, अर्थात हम चौबे जी की हत्या कर सकते हैं। रात के दस बज गए थे, हिंदू सभा में सन्नाटा था। केवल चौबे जी अपने कैंप में बैठे हिंदू सभा के मंत्री को पत्र लिख रहे थे, अर्थात सभी सो चुके थे, रात का समय था, उस समय लाइट रोशनी की इतनी व्यवस्था नहीं थी, तो सभी लोग कैंप में सो चुके थे। केवल चौबे जी हिंदू महासभा के मंत्री को पत्र लिख रहे थे अपने टेंट के अंदर, अपने कैंप में बैठे बैठे। सहसा किसी की आहट पाकर वह चौंक पड़े, अर्थात उन्हें कोई आवाज़ आती है तो वह चौंक जाते हैं कि इतनी रात को कौन आया है। आंखें ऊपर उठाई तो देखा दो आदमी सामने खड़े हैं। पंडित जी ने संकित होकर पूछा, शंका से पूछा कि आप कौन हैं, यहाँ क्या काम है? क्योंकि पंडित जी उन दोनों ही व्यक्तियों को नहीं जानते थे, इसलिए उनके मन में शंका हो गई कि इतनी रात को ये दो व्यक्ति उनके कैंप में बिना पूछे और किस लिए आए हैं। सहसा किसी की आहट पाकर वह चौंक पड़े, अर्थात किसी की आवाज़ से चौंक जाते हैं और संकेत उनसे उनके बाद उनसे उनका नाम पूछते हैं, उनका काम पूछते हैं। उत्तर मिलता है, हम यमराज के फरिश्ते हैं, अर्थात हम यमराज के फरिश्ते यानी दूत हैं। वह दूत जिन्हें यमराज किसी की प्राण लेने के लिए भेजता है, इसलिए वो अपने आप को उसी यमराज का दूत बोलते हैं, फरिश्ता बोलते हैं। तुम्हारी रूह अर्थात तुम्हारी आत्मा पर कब्जा करने आए हैं, यमराज ने तुम्हें याद किया है। अर्थात जब व्यक्ति मरता है तो हमारी धार्मिक मान्यता ऐसी है कि उसकी आत्मा उसके शरीर को छोड़ देती है, उस आत्मा को यम के दूत पकड़कर ले जाते हैं। इसलिए वह कहते हैं कि हम यमराज के ही भेजे हुए फरिश्ते हैं, तुम्हारी आत्मा पर कब्जा करने अर्थात तुम्हारी हत्या करने आए हैं, तुम्हें मौत देने आए हैं। पंडित जी ने एक बार कनकियों से उनकी तरफ देखा था, एक बार तिरछी नजर की ओर देखते हैं, भागने का मौका नहीं था, तब उनमें साहस का संचार हुआ। अर्थात पंडित जी ने एक बार सोचा क्यों ना यहाँ से भाग लिया जाए, परंतु उस कैंप के दरवाजे की ओर वे दोनों खड़े थे, अतः वह भाग नहीं पाए और उन्हें भागने का मौका भी नहीं था। तभी उन्होंने साहस का संचार किया, अपने अंदर साहस बटोरा और भय की पराकाष्ठा ही साहस है। अर्थात जहाँ व्यक्ति सबसे ज़्यादा डर जाता है तभी उसमें अपने आप हिम्मत हो जाती है। मान लीजिए हमारा सामना किसी जानवर से हो जाता है या कोई कभी कुत्ता भी पीछे पड़ जाता है, हम उसे डरते हुए भागते हैं, परंतु अचानक कभी रुककर उसका प्रतिकार करते हैं, उसको पत्थर के मारकर भगाने की कोशिश करते हैं। तो कहा गया है कि भय जब अंतिम समय में पहुंच जाता है तभी व्यक्ति में साहस का संचार होता है, तभी व्यक्ति में अपने आप साहस आ जाता है उस संकट से निपटने का। तो अपनी सीट की तरफ हाथ बढ़ाया और गरज के बोले, निकल जाओ यहाँ से। बात मुंह से पूरी भी नहीं निकली थी कि लाठियों का वार पड़ा। अर्थात पंडित जी उन्हें वहाँ से भगाना चाह रहे थे। अभी उन्होंने बात पूरी भी नहीं की थी कि तभी एक लाठी और दोनों लाठियां उन पर बरसाने लग जाते हैं। पंडित जी मूर्छित होकर गिर पड़े। अर्थात पंडित जी लाठियों के वार से बेहोश हो जाते हैं, मूर्छित यानी बेहोश हो जाते हैं, अर्थात अपनी सुध-बुध खो बैठते हैं। शत्रुओं ने समीप आकर देखा, जीवन का कोई लक्षण नहीं था। अर्थात जब उन दोनों हत्यारे उनको मारने आए और जब लाठियों से पंडित जी मूर्छित हो गए थे तो वे दोनों ये निश्चय करने आए क्या ये जीवित हैं या मर चुके हैं, परंतु उन्हें लगा कि ये मर चुके हैं, अर्थात उन्हें जीवित होने का कोई प्रमाण, कोई लक्षण उनमें नहीं दिखा। वे समझ गए कि काम तमाम हो चुका है, अर्थात पंडित जी मृत्यु को प्राप्त हो चुके हैं। उन्हें जो कुछ हाथ लगा वह उसे लेकर चले गए। अर्थात पंडित जी के कैंप में जो भी वस्तुएं थी, जितनी वस्तुएं उनके हाथ में लगी, उन सब वस्तुओं को बटोरते हैं और लेकर निकल पड़ते हैं, अर्थात वहाँ से चले जाते हैं और अपना कार्य संपन्न कर कर पीछे पंडित जी बेहोश पड़े हैं। अब आगे कि पंडित जी के साथ क्या होगा, क्या वे जीवित हैं या मर चुके हैं, ये हमारे अगली कक्षा में पढ़ेंगे। धन्यवाद।